Good morning students, welcome to AmritSeniorSecondarySchool. 10th class 10th mathematics chapter number 8 Introduction to Trigonometry. आज हम इसका कर रहे हैं पार्ट नंबर 3, जिसमें हम अपनी exercise 8.1 के सम नंबर 4 से कंटिन्यू कर रहे हैं। बच्चे सम नंबर जो थर्ड है वह उस वो जो है हमने इसके पार्ट नंबर 2 में कर लिया था। आज सम नंबर 4 की पहले स्टेटमेंट देखो क्या है। Given that 15 cot A equal to 8, find sin A and secant A. ये भी बच्चे बिल्कुल उसके जैसे ही करने हैं। सबसे पहले जो मेरे को स्टेटमेंट दी है 15 cot A equal to 8, ये 15 कोट ए के साथ मल्टीप्लाई हो रहा था, उस साइड जाके ये 8 के साथ डिवाइड हो जाएगा। तो कोट ए की जो रेशियो है वो किसके इक्वल होती है, B by P, base by perpendicular. ये आपको बच्चे पंडित बद्रीनाथ वाला जो फॉर्मूला था जो हमने अपने फर्स्ट वीडियो में करा था उसके अकॉर्डिंग आपको रेशियोज मैंने बहुत अच्छे तरीके से समझाई हुई है, ये आप सब वहां से आ, कर लेना। अगर आपको रेशियोज प्रॉपर पता होंगी कि कौन सी साइड की रेशियो जो है वो कॉट की वैल्यू है या सीकेंट ए की, तभी आप ये चैप्टर कर पाओगे, अदरवाइज नहीं। तो जैसे यहाँ कॉट ए का पता है क्या फॉर्मूला है हमारे पास, बेस बाय परपेंडिकुलर। तो बेस बाय परपेंडिकुलर 8 बाई 15 है, तो बी की वैल्यू मेरे पास कितनी है, इसका मतलब 8, और पी की वैल्यू परपेंडिकुलर मेरे पास कितना है 15, और मेरे को पता क्या करना है, हाइपोटेन्यूज। अब ट्रायंगल के अकॉर्डिंग हम देखते हैं कि हमारा बेस कहाँ है और परपेंडिकुलर कहाँ है। हाइपोटेन्यूज तो बच्चे हमेशा वो साइड होती है, हाइपोटेन्यूज कभी भी चेंज नहीं होता, सिर्फ ये जो दो लाइन है, ये, ये परपेंडिकुलर वाली लाइन और ये दूसरी है, ये चेंज होती हैं एंगल के अकॉर्डिंग। अब मेरे पास यहाँ है कॉट ए, मैंने ट्रायंगल का नाम रख लिया है एबीसी, तो ए मैंने यहाँ लिया है, ए के अकॉर्डिंग ये मेरा परपेंडिकुलर है मतलब पी है, और ये वाली साइड जो है सामने वाली साइड ओपोजिट साइड परपेंडिकुलर, और एडजेसेंट साइड जो इसके साथ जुड़ी हुई है वो क्या है मेरा बेस। तो बेस है मेरे पास 8 और परपेंडिकुलर मेरे पास है 15। अब मेरे को एसी साइड हाइपोटेन्यूज निकालना है, तो in right angle triangle ABC by Pythagoras theorem hypotenuse का square equal to perpendicular square plus base square, ये फॉर्मूला आ गया। तो एच स्क्वायर मैंने यहां लिख दिया, परपेंडिकुलर मेरा कितना है 15 का स्क्वायर प्लस बेस मेरा कितना है 8 का स्क्वायर, तो यहां मैंने लिख दिया 15 का स्क्वायर 225 और 8 का स्क्वायर 64, दोनों को प्लस करके क्या आ गया 289। तो एच स्क्वायर हाइपोटेन्यूज का स्क्वायर इक्वल टू 289 आया, जो स्क्वायर है दूसरी साइड जाके क्या बन गया स्क्वायर रूट। तो इसका स्क्वायर रूट निकालेंगे 289 का, तो स्क्वायर रूट कितना आ गया 17। अब हम अपने क्वेश्चन पे आते हैं, उन्होंने पूछा क्या है sine A and secant A.
साइन ए, साइन ए की रेशियो क्या है मेरे पास, perpendicular by hypotenuse P by H. तो ए के अकॉर्डिंग मेरा परपेंडिकुलर कौन सा था, बीसी साइड, और हाइपोटेन्यूज कौन सा था, एसी साइड। तो परपेंडिकुलर के कौन सा है मेरे पास 15 और हाइपोटेन्यूज कितना है 17। आप सीधा इसको P बाई H, क्योंकि मैंने यहाँ लिखा है P इतना है, B इतना है और H मैंने 17 लगा दिया है। अगर ये आप साइड नहीं भी मेंशन करते तो सीधा आप इसका आंसर 15 बाई 17 लिख सकते हो। ऐसे सीकेंट ए का फॉर्मूला है हाइपोटेन्यूज बाय बेस। तो हाइपोटेन्यूज का नाम ट्रायंगल के अकॉर्डिंग AC और बेस ट्रायंगल के अकॉर्डिंग AB, या सीधा H आपने यहाँ 17 निकाला है और B आपके पास कितना है 8, तो आप H की जगह 17 और B की जगह 8, तो ये इसका फर्स्ट सम का आंसर आ गया। अब इसका हम सम नंबर 5 साथ में ही लेते हैं। इसकी बच्चे 5 नंबर सम की सबसे पहले स्टेटमेंट देखो, गिवन सीकेंट थीटा, सारे सम एक जैसे ही आ रहे हैं। गिवन जो है मेरे पास secant theta equal to thirteen by twelve दिया गया। Calculate all other trigonometric ratios, ये तो आपको पता ही है कि हमारे पास टोटल 6 ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज होती हैं, उनमें से एक ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो सीकेंट थीटा जो है वो मुझे दी गई है। Calculate all other trigonometric ratios का मतलब बाकी की जो 5 है वो मुझे फाइंड आउट करनी है। तो सबसे पहले मेरे लिए ट्रायंगल की तीनों साइड्स को फाइंड आउट करना जरूरी है। तो उसके लिए मुझे दिया क्या है सीकेंट थीटा इक्वल टू, तो अब ट्रायंगल दी गई है, अब यहाँ साइन ए कॉस ए जैसे टेन पी ऐसे नाम दे रहे थे, अब उन्होंने एंगल की जगह थीटा लिख लिया। तो थीटा जो मैंने लेना है, क्योंकि ये एंगल जो है वो हमेशा 90 डिग्री का होता है, थीटा मैं यहाँ भी ले सकती हूँ तो यहाँ भी ले सकती हूँ, मैंने यहाँ थीटा ले लिया। तो थीटा के अकॉर्डिंग ये मेरा बेस है और ये मेरा परपेंडिकुलर है। सबसे पहले सीकेंट थीटा का फॉर्मूला देखते हैं क्या है, रेशो क्या है उसकी, हाइपोटेन्यूज बाय बेस। तो हाइपोटेन्यूज 13, ये हाइपोटेन्यूज है, यहाँ मैंने 13 लिख दिया, तो बेस थीटा के अकॉर्डिंग ये बेस था वो कितना आ गया 12। अब मेरे को तीसरी साइड उसका परपेंडिकुलर फाइंड आउट करना है, तो मैंने by Pythagoras theorem, by Pythagoras theorem हम पहले इसका परपेंडिकुलर फाइंड आउट करेंगे। फॉर्मूला लगा दिया h square equal to P square plus B square, P square plus B square, h कितना मेरे पास 13 का स्क्वायर प्लस पी का स्क्वायर ऐसे ही क्योंकि परपेंडिकुलर मेरे को फाइंड आउट करना है, और बेस मेरे पास कितना दिया हुआ है 12, तो मैंने यहाँ 12 का स्क्वायर लिख लिया। अब बच्चे यहाँ लिख दिया मैंने 13 का square 169 equal to P square plus 12 का स्क्वायर 144, 169, 144 दूसरी साइड जाके माइनस का हो गया, इधर क्या बच गया मेरे पास पी स्क्वायर। तो पी स्क्वायर माइनस करने के बाद मेरे पास क्या आ गया 25, और पी जो था वो स्क्वायर रूट, स्क्वायर जो है दूसरी साइड स्क्वायर रूट बन जाएगा, और पी क्या आ गया मेरे पास 5, यहाँ मैंने पी की वैल्यू लगा दी 5। अब बाकी की ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज मतलब मेरे को 5 जो बाकी की रेशियोज है वो पता करनी। सबसे पहले sine theta, sine theta ratio P by H, तो पी कितना है आपके पास फाइव और एच कितना है? थर्टीन। आप सीधा ऐसे भी लिख सकते हो जैसे अभी मैंने कुछ देर पहले बताया। सेकेंड रेशियो है मेरे पास कॉस थीटा, तो कॉस थीटा क्या है? बी बाई एच। बी कितना है आपका? ट्वेल्व और एच कितना है आपका? थर्टीन, तो ये लिख लिया। नेक्स्ट आ गई tan theta, tan theta equal to P by B, तो पी कितना है यहाँ? फाइव और बी कितना है? Twelve, five by twelve. Next जैसे हम लिखते हैं सीकेंट थीटा, इसमें एक सीकेंट थीटा, क्योंकि सीकेंट थीटा मैं नहीं निकाल रही, वो मुझे ऑलरेडी दिया गया, तो कोसिकेंट थीटा, कोसिकेंट थीटा होता है hypotenuse by perpendicular, H by P, H thirteen और P five, thirteen by five. And last जो है cot theta equal to B by P equal to क्या है, बी कितना है मेरे पास ट्वेल्व और पी मेरे पास कितना है फाइव। इसको हम दूसरे तरीके से, जैसे टेन का उल्टा कॉट होता है, कॉट का उल्टा टेन, अगर आप टेन की वैल्यू को ही उल्टा करके लिख दोगे, उसका रेसिप्रोकल लिख दोगे, तो ट्वेल्व बाई फाइव जो है, जैसे यहाँ फाइव बाई ट्वेल्व है, ट्वेल्व बाई यहाँ फाइव आ गया, उल्टा होता है उसका। कोसिकेंट जो है वो साइन का उल्टा होता है, जैसे यहाँ फाइव बाई थर्टीन है तो उसका उल्टा उल्टा क्या आ गया थर्टीन बाई फाइव। तो ये हम ऐसे भी इस सम को कर सकते हैं। अब इसके साथ बच्चे हम सम नंबर सिक्स देखते हैं। बच्चे सम नंबर सिक्स की स्टेटमेंट पहले, if angle A and angle B are acute angle such that cos A equal to cos B, then show that angle A equal to angle B. तो सबसे पहले मुझे गिवन है angle A and angle B जो है एक्यूट एंगल है, इसका मतलब मुझे जो ट्रायंगल बनानी है उसमें एंगल सी पे जो है मैंने 90 डिग्री का एंगल लेना है, मैं राइट एंगल एट सी होगी क्योंकि ए और बी जो है एक्यूट एंगल है, ये दोनों, ये वाला एंगल 90 डिग्री का है तो ही ए और बी जो है वो अक्यूट हो सकते हैं। मेरे को ए और बी यहाँ लेने हैं, ए यहाँ आ सकता है, बी यहाँ जा सकता है, पर सी जो है वो राइट पे ही रहेगा क्योंकि ये दोनों अक्यूट है और राइट एंगल ट्रायंगल में ये दोनों एंगल जो है वो अक्यूट एंगल होते हैं। अक्यूट एंगल का मतलब होता है 90 से छोटे। तो मैंने यहाँ एक ट्रायंगल बना ली, उसके अकॉर्डिंग मैंने यहाँ ए ले लिया, यहाँ सी ले लिया और यहाँ बी ले लिया। तो ए के अकॉर्डिंग अगर मैं ए की बात करूं, ए वर्टिसेस के अकॉर्डिंग, क्योंकि मुझे यहाँ कॉस ए और कॉस बी दिया गया है, तो ए के अकॉर्डिंग ये जो मैंने बाहर लिखा है ये साइड मेरी बेस है और ये वाली साइड मेरी परपेंडिकुलर है, ये हाइपोटेन्यूज तो एक ही रहता है, वो चेंज ही नहीं होता। पर एंगल बी के अकॉर्डिंग ये साइड साथ जुड़ी है, जो मैंने अंदर लिखा हुआ है, बी के अकॉर्डिंग ये बेस है और ये सामने वाली साइड क्या बन गई परपेंडिकुलर। अब मुझे जो दिया है cos A equal to cos B, सबसे पहले मैंने कॉस ए निकाल लिया, फॉर्मूला इसका B by H equal to B by H, base मेरा ए के अकॉर्डिंग यहाँ ए लिखा है तो बेस मेरा क्या कौन सा बन रहा है ए सी और एच क्या है ए बी।
तो यहाँ अगर मैं कॉस बी के हिसाब से लिखूं तो मेरा बेस क्या बन रहा है, बी सी, और एच क्या है, ए बी। हेयर गिवन क्या है हमें कि कॉस ए जो है वो कॉस बी के इक्वल है, मैंने लिख लिया यहाँ cos A equal to cos B. तो अभी मैंने कॉस ए की वैल्यू निकाली है ए सी बाई ए बी और कॉस बी की वैल्यू निकाली है बी सी बाई ए बी। अब जब बच्चे मैं इसे क्रॉस मल्टीप्लाई करूंगी तो क्रॉस मल्टीप्लाई के according A B into A C आ जाएगा और दूसरी साइड भी A B into B C आ जाएगा। तो ए बी से ए बी कट जाएगा, मेरे पास बचेगा क्या, A C equal to B C. अब इसका मतलब क्या है कि इस ट्रायंगल में जो ए सी साइड है वो बी सी के इक्वल है। अगर ए सी साइड है, ए सी साइड जो है वो बी सी साइड के इक्वल है, तो इसका मतलब एंगल ए और एंगल बी इक्वल होंगे। ये क्यों? ये हमारी एक ट्रायंगल्स की प्रॉपर्टी है कि अगर किसी ट्रायंगल की दो साइड्स जो हैं आपस में इक्वल होती है तो उसके ऑपोजिट एंगल भी आपस में इक्वल होते हैं। मैंने ये वाली साइड को इसके साइड, इस साइड के इक्वल करा तो इस साइड का ऑपोजिट एंगल बना बी और बीसी साइड का ऑपोजिट एंगल बना ए, तो ए और बी एंगल आपस में इक्वल होंगे। यहां मैंने ब्रैकेट में रीजन दे दिया, angle opposite to equal sides of the triangle are also equal, कि अगर किसी ट्रायंगल की दो साइड्स इक्वल है तो उसके ऑपोजिट ट्रायंगल, ऑपोजिट एंगल भी आपस में इक्वल होते हैं। इसलिए मुझे ये प्रूव करना था angle A equal to angle B, मैंने यहां लिख दिया हेंस प्रूव्ड। इसके साथ ही हम सम नंबर सेवन्थ की स्टेटमेंट देखते हैं। सम नंबर सेवन्थ क्या है, if cot theta equal to seven by eight then calculate. First में बोला है one plus sine theta into one minus sine theta by one plus cos theta into one minus cos theta की वैल्यू हमें फाइंड आउट करनी है। सेकंड में हमें cot square theta find out करना है। <laughs> सबसे पहले जैसे मैंने पिछले सम्स करे थे, कॉट थीटा मुझे जैसे दिया है cot theta equal to seven by eight, तो कॉट थीटा रेशो क्या है, बी बाई पी। ट्रायंगल बना ली, इसका एक एंगल जो है वो मैंने क्या ले लिया 90 डिग्री, तो थीटा मैंने अब यहां लिया है, तो थीटा यहां है तो ये साइड साथ में जुड़ी हुई क्या है मेरे पास बेस, मतलब वो बेस है मेरे पास सेवन और सामने वाली साइड क्या है मेरे पास परपेंडिकुलर, वो कितनी है मेरे पास एट। तो अब मेरे पास बेस है सेवन और परपेंडिकुलर है एट, तो अब मुझे तीसरी साइड पता करनी, वो कौन सी है, हाइपोटेन्यूज। तो क्या करेंगे, by Pythagoras theorem. Pythagoras theorem क्या है, हाइपोटेन्यूज का square equal to P square plus B square perpendicular square plus base square. तो यहाँ हम वैल्यूज फिल कर देंगे, तो क्या आ गया, एच स्क्वायर इक्वल टू यहाँ एट स्क्वायर और सेवन स्क्वायर, स्क्वायर करेंगे सिक्सटी फोर प्लस फोर्टी नाइन आ गया, एट का स्क्वायर सिक्सटी फोर और, अ, सेवन का स्क्वायर कितना आ गया फोर्टी नाइन, दोनों को प्लस करने के बाद कितना आ गया मेरे पास वन हंड्रेड थर्टीन। तो एच निकालना था, स्क्वायर दूसरी साइड अगर जाके स्क्वायर रूट बन जाएगा, तो मेरे पास आंसर क्या आ जाएगा अंडर रूट वन वन थ्री।
तो अब हमें को निकालना क्या है कि मेरे को, मेरे पास इस फॉर्मूले में साइन थीटा है यहाँ ऊपर और नीचे कॉस थीटा, तो मैं पहले ही साइन थीटा और कॉस थीटा जो रेशियोज है उनको फाइंड आउट कर लेती हूँ। अब साइन थीटा किसके इक्वल होता है, पी बाई एच, तो पी मेरे पास कितना है एट और एच मेरे पास कितना है अंडर रूट वन हंड्रेड थर्टीन। ऐसे ही मैंने कॉस थीटा की वैल्यू ले ली, वो होता है बी बाई एच, तो बी कितना है seven by root one hundred thirteen. अब हम अपने सम पे आते हैं, तो जो सम है वो क्या है मेरे पास, वन प्लस साइन थीटा और one minus sine theta, one plus cos theta into one minus cos theta. या तो इसको ऐसे ही वन प्लस साइन थीटा की यहाँ वैल्यू फिल कर दो, यहाँ फिल कर दो, या इसको फॉर्मूले में मैंने चेंज कर दिया। ए प्लस बी और A minus B equal to क्या किसके होता है, A square minus B square, तो यहाँ one minus sine square theta आ जाएगा। ऐसे ही नीचे भी फॉर्मूला बना लिया। तो अब इसमें इसकी वैल्यूज जो है वो हमें कैसे फिल करनी है, जो वैल्यूज फिल करनी है तो साइन स्क्वायर थीटा, तो हम इसको कैसे लिखते हैं, वन माइनस साइन थीटा, बाहर मैंने स्क्वायर लगा लिया और वन माइनस ऐसे ही कॉस थीटा का बाहर स्क्वायर लगा लिया, इक्वल टू, अब यहाँ वैल्यूज फिल करेंगे, वन माइनस साइन थीटा की वैल्यू क्या है eight by root one hundred thirteen का स्क्वायर, और यहाँ कॉस थीटा की वैल्यू क्या है one minus seven by under root one hundred thirteen का स्क्वायर। तो बच्चे जब आगे हम इस सम को सॉल्व करेंगे तो वन माइनस, वहां मैंने लगाया था eight by one hundred thirteen का स्क्वायर का स्क्वायर रूट का स्क्वायर, तो मेरे को जब इसका स्क्वायर करना है तो एट का स्क्वायर हो जाएगा सिक्सटी फोर, पर जब मैं नीचे वाले नंबर का स्क्वायर करूंगी तो ये स्क्वायर के साथ स्क्वायर रूट कट जाएगा, मेरे पास आंसर क्या आ जाएगा one minus sixty four by one hundred thirteen. ऐसे ही यहाँ था सेवन बाय, तो यहाँ आ गया one minus forty nine by one one three. LCM लेंगे तो यहाँ इसका बाय वन लगा दिया, यहाँ वन लगा दिया, एलसीएम क्या आ गया वन वन हंड्रेड थर्टीन, ये इधर मल्टीप्लाई हो जाएगा one hundred thirteen minus sixty four by one hundred thirteen. ऐसे ही नीचे LCM one hundred thirteen, one hundred thirteen minus forty nine, ये कट गया आपस में, बचा क्या मेरे पास वन हंड्रेड थर्टीन, थर्टीन में से सिक्सटी फोर को माइनस करेंगे तो फोर्टी नाइन, तो वन हंड्रेड थर्टी में से फोर्टी नाइन को माइनस करेंगे तो क्या आ जाएगा सिक्सटी फोर। अब जो इसका दूसरा पार्ट पूछा गया था, उन्होंने बोला था कॉट स्क्वायर थीटा निकालो, तो कॉट स्क्वायर थीटा किसके होगा, कॉट थीटा मैंने बाहर उसका होल स्क्वायर लगा दिया। तो बच्चे कॉट थीटा की मुझे वैल्यू ऑलरेडी दी गई थी जो किसके इक्वल इक्वल थी सेवन बाई एट, तो मैंने सीधा ही इसका स्क्वायर कर लिया जो किसके इक्वल है सेवन, कॉट थीटा की सम की स्टेटमेंट में ही कॉट थीटा मुझे दिया गया था, तो उन्होंने स्क्वायर करने के लिए बोला था, तो मैंने यहाँ उसकी वैल्यू फिल, फिल कर दी, सेवन का स्क्वायर फोर्टी नाइन और एट का स्क्वायर सिक्सटी फोर। ये सम का आंसर है। बच्चे ये जो सम हमने आज इस पार्ट में करे हैं, ये सारे सम जो है आपने अपनी फेयर कॉपीज पे करनी है और अपनी फेयर कॉपीज जो है वो कंप्लीट करनी है।